Hello everyone and welcome to Apni Kaksha. और आज हम इंटीग्रेशन के इंटीग्रल्स के जो हमारा चैप्टर नंबर सेवन है Exemplar के सॉल्यूशंस करने वाले हैं। हम यार काफ़ी चुनिंदा सॉल्यूशंस करेंगे, सिर्फ कुछ ही क्वेश्चंस को पिक किया है मैंने जो एनसीईआरटी से क्लियरली डिफरेंट है, ठीक है, और उनमें दम है क्वेश्चंस में। यही क्वेश्चंस वो होते हैं यार जो एग्जाम में आते हैं यार बोर्ड में, कई बार मान लो अराउंड टेन मार्क्स का भी आ जाता है कई बार हंड्रेड में से, और बच्चों को दिक्कत हो जाती है उसमें। तो इनको यार निपटाते हैं, पहले शॉर्ट आंसर क्वेश्चन देखते हैं कुछ। टेंथ क्वेश्चन है हमारा यार, क्वेश्चन भी नोट कर लो, ठीक है, ये Exemplar से ही लिया है मैंने एग्जैक्टली, ठीक है। इसमें हिंट हमें दे रखा है कि रूट एक्स को जेड पुट करते हैं, तो चलो ठीक है हिंट से ही लेते हैं हम। रूट एक्स मेरा जेड है, एक्स हो गया मेरा जेड स्क्वायर, तो डी एक्स हो गया मेरा टू जेड डी जेड, ठीक है। तो डी एक्स की जगह लगा दिया मैंने टू जेड डी जेड, ठीक है, एक्स की जगह लगा दिया जेड स्क्वायर, रूट एक्स की जगह लगा दिया जेड। अब तो यार क्या ही बचा, मैंने टू को बाहर ले लिया, ये आ गया जेड क्यूब। अब z cube upon z plus one या जेड माइनस वन की इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, बहुत सिंपल, अगर प्लस है तो उसमें प्लस ऐड कर दो और एक माइनस वन भी करना पड़ेगा, मैंने किया है प्लस वन माइनस वन, है ना, और टू तो था ही मेरा बाहर। जेड क्यूब प्लस वन क्या होता है, z cube plus one cube, तो ये क्या हो जाएगा मेरा z cube plus one cube is equal to z plus one a plus b a square plus b square minus a b, a cube plus b cube की आइडेंटिटी लगाई है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो ये कट के मेरा ये आ गया क्योंकि ए प्लस बी तो कट गया मेरा, ठीक है। यहाँ सिर्फ वन बचा तो इसकी integration log z plus one हो गई, बहुत सिंपल। जेड की जगह से यार वापस रूट एक्स लगा दो, देखो मैंने लगा दिया है यहाँ, और इसके इंटीग्रेशन तो बहुत सिंपल है, वापस से बैक सब्स्टिट्यूट किया, आंसर आ गया मेरा, ठीक है। नाइनटीन की तरफ बढ़ते हैं यार। नाइनटीन में दे रखा है x square upon one minus x square d x, put x square is equal to d, we are not going to use the hint, कोई यूज नहीं है क्योंकि इसका। सिंपली बस क्या करो, हाफ को मतलब टू को मैंने मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, कर दिया, ठीक है। उसके बाद ये टू एक्स स्क्वायर बन गया, टू एक्स स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ one plus x square minus one minus x square, क्यों? क्योंकि देखो वन और वन कैंसिल हो जाएगा और x square minus minus plus हो जाएगा हमारा टू एक्स स्क्वायर। मैंने इस फॉर्म में इसको इसलिए लिखा है, अब मैं इसमें सेपरेशन लगा सकता हूँ, देखो ये और फिर ये किया मैंने, जिसमें ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचा और फिर उसके बाद ये बचा। इसकी इंटीग्रेशन डायरेक्ट होती है टेन इनवर्स एक्स, और इसकी भी डायरेक्ट होती है a square minus x square की इंटीग्रेशन, याद है यार तुम्हें, डायरेक्ट इंटीग्रेशन होती है इसकी। ओके, तो इसके अभी आंसर आ गया मेरा ये और इसका आंसर मेरा आ गया ये, खत्म भाई क्वेश्चन। ऑल राइट, तो ट्वेंटी थर्ड पे बढ़ते हैं यार। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, अच्छा मतलब यार क्योंकि जिस मेथड से मैंने किया है ना यार, प्लीज़ मेथड पे ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और भी तरीके हो सकते थे कि इसको पहले डिवाइड कर दो, इससे ऊपर आ जाएगा, देखो अगर मैं करता हूँ सिर्फ डिवाइड तो आ जाएगा sine six x upon sine square x, और ऊपर ले गया मैं sec square x cos square x को, तो ये आ गया sine four x upon into sec square x, मतलब ऐसा ऐसा ही करके कुछ आंसर आएगा। मैं पूरी की पूरी आज ट्रिगो सिखाने वाला हूँ यार तुम्हें, इस क्वेश्चन में सिर्फ ट्रिगो लगेगी, इंटीग्रेशन ज़्यादा नहीं लगनी। A six plus B six, मैंने इसको किस फॉर्म में लिख दिया, साइन स्क्वायर का क्यूब, यानी इसको मैंने ए ले लिया, a cube plus b cube cos square को। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि a cube plus b cube हो जाए होता है मेरा a plus b bracket a square plus b square minus a b. मैंने ऐसा क्यों किया, sine square plus cos square तो कट के वन हो जाएगा, ये तो बहुत ही देखो मैंने लिखा है ओनली वन आइडेंटिटी यूज इस पूरे के पूरे में यार, एक आइडेंटिटी का इस्तेमाल किया तगड़ी तरीके से। अब मैंने फिर से इस्तेमाल कैसे किया, एक बार ढंग से देखना। Sine four cos four sine square cos square, ये मेरा हो रहा है इससे डिवाइड। तो मैंने क्या किया, देखो इसको लिख दिया sine four plus cos four plus two sine square cos square minus three, ये एक ही बात है ना, इतनी इतनी मैथ्स तो आनी चाहिए यार तुम्हें, ये सिखाने की बात तो है नहीं अब कोई, ठीक है। अब क्या किया मैंने, सेपरेट आउट कर दिया इसको माइनस ये चीज़, देखो अलग अलग लिख दिया मैंने। अब मुझे ये बताओ, ये तो होता है मेरा A square plus B square plus two A B, A plus B का होल स्क्वायर। अगेन बहुत छोटी छोटी चीज़ें बता रहा हूँ मैं यहाँ। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर अपॉन ये मेरा क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर हो जाएगा ना, क्यों भाई, ऑब्वियसली ना, sine square plus cos square one होता है मेरा। पूरी टेक्निक देखो, बेसिकली जो ये क्वेश्चन था ना मेरा यार, ये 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 रिड्यूस होके ये क्वेश्चन बन गया, और ये तो खत्म क्वेश्चन है बिल्कुल। कैसे खत्म है यार, पहले वन अपॉन दिस कर दो। तो मैंने क्या किया, वन को अब देखो वापस से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, मैंने इसको पहले सेपरेट आउट किया, फिर माइनस इसमें ऐसे रखा, ठीक है। जो ये माइनस वाला टर्म है तुम देख सकते हो, ये साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर कट जाएगा, सिर्फ थ्री रह जाएगा। तुम सोचोगे ये कहाँ से आ गया यार, अगर मैं sine square plus cos square को वन लिख सकता हूँ, है ना, तो वन को भी तो लिख सकता हूँ sine square plus cos square वापस से, तो मैंने वही चीज़ कर दी यार, ठीक है। इसको मैंने लिख दिया sine square plus cos square. अब मैंने सेपरेट आउट किया, ये एक बेसिक इंटीग्रेशन होती है, तो आ गया one upon cos square x plus one upon sine square x, यानी sec square plus cos square tan x minus cot x minus three x. पार्ट question था ना यार, बिल्कुल सिर्फ ट्रिगो लगी थी इसमें। अब छब्बीस क्वेश्चन यार, ये है d x upon x x four minus one. मुझे दे रखा है कि put x square is equal to sec theta, not gonna use the hint, hint नहीं यूज करेंगे डायरेक्टली, तरीका एक तरीके से वही है बट नहीं। मैंने क्या किया, ऊपर एक एक्स मल्टीप्लाई किया और नीचे भी एक्स मल्टीप्लाई किया, देखो दिख रहा है तुम्हें साफ साफ, ठीक है। इसको भी मैंने लिख दिया एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। अब मैंने एक्स स्क्वायर को टी पुट किया तो टू एक्स डी एक्स मेरा अपने आप ही डी टी के बराबर बन गया, बन गया डी टी के बराबर। तो ऑब्वियसली एक्स डी एक्स जो मुझे यहाँ दे रखा है ये मेरा हो जाएगा हाफ डी टी के बराबर, है ना। ये टू इधर ले गया मैं, ठीक है, तो मैंने लिख दिया इसकी जगह हाफ डी टी और इसकी जगह क्योंकि ये टी है तो t t square minus one. क्या ये क्वेश्चन समाप्त नहीं हो चुका है ऑलरेडी? इसकी तो डायरेक्ट इंटीग्रेशन होती है ना सेकंड वर्स टी, याद है ना यार इतनी चीज़ें तो ये याद होना चाहिए तुम्हें। तो आ गया half sec inverse three half sec inverse x square. अब फालतू में यार देखो ऐसी सब्सटीट्यूशन मारने की जरूरत ही नहीं पड़ी, बहुत ज़्यादा सिंपल था, ठीक है। अगला question thirteenth, one plus x square upon x raise to power four. Again यार इसमें गलती से भी पता है मेजर ब्लंडर तो नहीं कहूँगा मैं, बट बच्चे क्या करेंगे, या बुक्स में भी अगर एनसीईआरटी में हिंट दे रखा होता ना तो वो 200% पता है किस हिंट को देते हैं, वो बोलते हैं कि पुट करो एक्स को tan theta. फिर क्या बन जाता हमारा ये क्वेश्चन, कुछ ऐसा बन जाता, देखो ऊपर बन जाता सिर्फ सेक थीटा, क्यों? क्योंकि one plus tan square theta sec square theta का अंडर रूट सेक थीटा, ठीक है। नीचे ले जाओगे तो क्या बन जाएगा मेरा tan four theta d theta. अब यार ये भी कैसे सॉल्व होता है, सॉल्वेबल तो होता नहीं, एक और सेक थीटा चाहिए होता है, मतलब ये सब नहीं करना है यार तुम्हें, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। एक्स स्क्वायर को कॉमन लो ऊपर से, तो यहाँ क्या बचा one, one upon x square plus one, x square को मैंने कॉमन लिया था उसको बाहर निकालो तो एक एक्स बाहर आएगा। क्या तुम्हें ये बात समझ आ रही है? ये मैंने क्यों किया, क्योंकि ये कट के यहाँ बन जाएगा एक्स क्यूब। अब ये क्वेश्चन ना फिनिश हो चुका है, इट इज़ ऑलरेडी फिनिश्ड, इसमें ज़्यादा कुछ बचा ही नहीं है मुझे। बस मैंने बस क्या किया, इसको इस फॉर्म में लिखा है, कुछ किया तो है नहीं अभी तक, सब्सटीट्यूशन भी नहीं की। अब इस चीज़ को टी पुट करो, अपने आप ही तुम्हारे पास डी टी बन के आ जाएगा। डी एक्स अपॉन दिस की वैल्यू अपने आप ही हो जाएगी minus one by two d t, और ये हो गया रूट टी। देखो क्वेश्चन ही खत्म हो गया, क्या था इसमें, कुछ नहीं था। ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन अगेन यार, it is डिसेंट क्वेश्चन, मतलब अच्छा है, तभी तभी मैंने सेलेक्ट किया है Exemplar में। सॉल्यूशन देखो, cos five x plus cos four x, अच्छा इसलिए क्योंकि इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा ये सोचना था तुम्हें, तुम्हें अपने आप से ये देखो, तुम्हें अपने आप से, जैसा मेरा सॉल्यूशन तो यही है, मुझे नहीं पता कि नेट पे क्या दे रखा है, मैंने एक साइन थ्री एक्स और sine three x multiply divide किया है। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि ये हो जाएगा two cos A sine A या फिर हो जाएगा साइन टू ए, है ना, two cos three x sine three x को मैं लिख सकता हूँ साइन सिक्स एक्स, और ये चीज़ इधर चले जाएगी फिर साइन थ्री एक्स और एक ऊपर भी चले जाएगी मेरी। मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहाँ तो मेरे पास कॉज ए कॉज बी था, cos A plus cos B, यहाँ भी sine A minus sine B जैसी कुछ चीज़ आ गई। देखो मैंने ब्रैकेट में सारी आइडेंटिटी यूज्ड भी लिखी है। मैंने इसलिए किया ये क्योंकि अब cos A plus cos B होता है मेरा two cos A plus B by two cos A minus B by two, और sine A minus sine B होता है two sine A minus B by two और cos A plus B by two. देखो लिखिए पूरी आइडेंटिटीज़, पूरी आइडेंटिटीज़। देखो यार ग्यारहवीं की ट्रिगो तुम्हें आनी चाहिए, ठीक है, उसके बिना काम नहीं हो पाता है बिल्कुल भी। ओके, इसके बाद cos nine x cos nine x by two cut गया, ठीक है। साइन थ्री एक्स को मैंने क्या लिखा है अभी बताता हूँ आगे जाके। एक तो ये माइनस है, माइनस को बाहर ले लो, टू और टू भी काट दो। साइन थ्री एक्स को मैंने क्या लिखा है, two sine three x by two cos three x by two, definitely लिख सकते हो ना। अब मैंने देखो उल्टी आइडेंटिटी यूज़ की, टू कॉज ए साइन है तो साइन टू ए होता है, और साइन टू ए को भी लिख सकता हूँ two sine A cos A, मैंने लिख दिया। यहाँ से sine three x sine three x cut गया। अब मेरे पास बचा two cos A cos B. अब फिर से उल्टी आइडेंटिटी लगाई है, देखो पहले इसकी आइडेंटिटी ऐसी लगाई थी, अब कॉज ए कॉज बी की आइडेंटिटी उल्टी लगाई है कि इसकी आइडेंटिटी होती है cos A plus B by two plus cos A minus B by two. तो ये आ गया मेरा देखो cos three x by two plus x by two यानी कि टू एक्स और फिर एक्स, तो इनकी इंटीग्रेशन डायरेक्ट हो गई। क्या यार ये बहुत ही फट्टू क्वेश्चन नहीं था, इसमें था क्या बेसिकली ये जो क्वेश्चन है this was nothing but this, मतलब इसको बेमतलब में, इसको इन्होंने बेमतलब में बड़ा करके दे दिया इस क्वेश्चन को ताकि मुश्किल हो जाए। यही क्वेश्चन, क्वेश्चन तो यही था ना, देखो इंटीग्रेशन तो मैंने इसके बाद किया है, ये इन स्टेप्स में तो मैंने सिर्फ ट्रिगो का इस्तेमाल किया है अपनी सिंप्लीफाई करने के लिए। तो ठीक है यार, ऐसे क्वेश्चन से सावधान रहना है। Twenty fifth question, cos x minus cos two x upon one minus cos x, कुछ नहीं करना इसमें, मैंने क्या किया माइनस वन प्लस वन, फिर सेपरेट आउट कर दिया, ये तो कट के बन गया माइनस वन, ठीक है। ये क्या बना, one minus cos two theta का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है टू साइन स्क्वायर थीटा, तो टू साइन स्क्वायर एक्स, देखो मैंने लिख दिया। मैंने एक और चीज़ क्या की है, डिनोमिनेटर में one plus cos x multiply किया और न्यूमरेटर में भी सेम चीज़ मल्टीप्लाई डिवाइड कर दी है। उसके बाद a minus b a plus b होता है one minus cos square x, जो होता है मेरा डायरेक्टली साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। Sine square sine square cancel हो गया, तो बेसिकली क्वेश्चन मेरा ये था, ये तो फुद्दू बनाने के लिए दे रखा था मुझे। क्वेश्चन मेरा ये था जो बना two cos x plus one, यानी कि two sine x plus x, खत्म हो गया क्वेश्चन, ठीक है। अब बढ़ते यार अपने आगे, ठीक है। मुझे दे रखा है ये इंपॉर्टेंट यार, मार्क कर लो इसको, या तो इसको करने के और भी तरीके हैं बट यार ये वाला देखना यार, ठीक है। क्या तरीका कि देखो नीचे क्या है, दो फैक्टर्स है जिनको मैं वैसे मल्टीप्लाई कर सकता था, तो आंसर आता टू एक्स, ठीक है, minus x square minus two प्लस एक्स, यानी कि कितना आया मेरा ये, ढंग से करते हैं एक बार, माइनस टू, ठीक है, माइनस एक्स स्क्वायर ऐसे देखते हैं, minus x square plus three x minus two, यानी कि minus of x square minus three x plus two, ठीक है, ऐसे में दे रखा था। तो इसको हम कंप्लीटिंग द होल स्क्वायर और वो वाले फॉर्मूले भी इस्तेमाल तो कर सकते थे, बट एक ईजी तरीका क्या होता है मैं तुम्हें बताता हूँ। कभी भी तुम्हारे पास देखो, इसको मैंने आई मान लिया पहली बात तो, वन टू टू डेफिनेट दे रखा है। In integrals of the form d x upon x minus a into b minus x, ठीक है, substitute x is equal to a cos square theta plus b sine square theta and अपना क्वेश्चन ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा भाई। इतना सिंपल हो जाता है ना इसके बाद, ये इतनी तगड़ी आइडेंटिटी है मेरी। और यार इसमें ना ये चीज़ नोटिस करो, अगर मेरे को कुछ ऐसा भी दे रखा हो ना रूट, अगर मान लो कि ऐसे में दे रखा है root x minus a upon b minus x, ठीक है, मैं बीटा लिख रहा हूँ, x minus a upon b minus x, ऐसे में भी दे रखा हो तो भी ये वैलिड है, इसका उल्टा भी वैलिड है, मल्टीप्लिकेशन भी वैलिड है, ये सब्सटीट्यूशन कभी भी ये दोनों चीज़ें दिख जाए तो वैलिड है। यार ये क्यों वैलिड है एक बार ढंग से देखो। अगर मैं एक्स को a cos square theta plus b sine square theta put करता हूँ तो एक्स माइनस ए क्या बनेगा, एक्स माइनस एक्स की वैल्यू क्या है, सबसे पहले ये डाल दो, a cos square theta plus b sine square theta minus a. तुम यार स्किप कर सकते हो अगर तुम्हें स्लो लग रहा हो, बट ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। ब्रैकेट में b minus a cos square theta plus b sine square theta, sorry minus, ये भी माइनस में आएगा, टोटल माइनस हो रहा है मेरा। मुझे ये बताओ a cos square theta minus a होगा minus a sine square theta, और ये आ जाएगा क्या मेरा plus b sine square theta, तो मेरी चीज़ आ गई b minus a sine square theta. और सिमिलरली इधर क्या आ जाएगा देखो, b minus b sine square theta हो जाता है बी कॉस स्क्वायर थीटा, तो b minus a cos square theta. तो ये रैशनलाइज हट नहीं गया, देखो रूट था मेरा, मेरा बी माइनस ए का whole square at the end ये क्या बना मेरा बी माइनस ए का whole square sine square theta, हमेशा यही बनेगा, हमेशा कॉस स्क्वायर थीटा का अंडर रूट। तो तीनों चीज़ें कट के बाहर आ गई, तो यही तो करना था हमें। इस केस में मेरा ए है वन और बी है टू, तो मैंने एक्स को पुट किया है a cos square theta plus b sine square theta, ठीक है। इसका डी एक्स निकालो तो ये आ जाएगा कुछ, ठीक है, two sine theta cos theta d theta, बहुत ही सही। अब ये क्वेश्चन तुम देखना बहुत ज़्यादा सिंपल होने वाला है। Now x की वैल्यू ये है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ यार, देखो साइन स्क्वायर थीटा को मैंने लिख दिया one minus cos square theta, ये सिर्फ अभी के लिए किया है। ऐसा क्यों? मुझे एक्चुअली थीटा की लिमिट्स चाहिए थी, एक्स की लिमिट्स तो मेरे पास है वन टू टू, थीटा की लिमिट्स मेरे पास नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क। तो उसके लिए मैं पहले इसको पूरा एक कॉस थीटा के टर्म्स में लाना चाहूँगा, तो two minus cos square theta आ गया यहाँ से मेरा, ठीक है। कॉस स्क्वायर थीटा हो गया मेरा टू माइनस एक्स, क्योंकि एक्स की वैल्यू ये है। कॉस थीटा हो गया मेरा under root two minus x, theta हो गया मेरा cos inverse under root two minus x, ठीक है। तो अगर मेरा एक्स जा रहा है वन से टू, तो थीटा जाएगा कॉज इनवर्स, यहाँ पहले वन डालो तो कॉज इनवर्स वन, टू डालो तो zero, cos inverse zero, cos one कब होता है जीरो पे, और कॉस जीरो कब होता है पाई बाय टू पे, तो लिमिट्स आ गई हमारी zero to pi by two, और भी बढ़िया। तो लिमिट चेंज कर दी, पूरा इंटीग्रल अब थीटा के टर्म्स में है, मेरा एक्स हट चुका है बिल्कुल, ठीक है। मैंने अभी बताया था डी एक्स की वैल्यू आ गई थी two sine theta cos theta, लिख दी। नीचे क्या आएगा मेरा, नीचे अगर तुम्हें याद हो तो क्या आ रहा था, बी माइनस ए का whole square sine square theta cos square theta. अब मेरा बी है टू, ए है वन तो b minus two minus one one ये तो हट गया तो ये आ गया sine square theta cos square theta root हटा दोगे तो ये बन जाएगा साइन थीटा कॉस थीटा और ये तो कट गया ना यार तो कितना बचा at the end two d theta बहुत ज़्यादा simple integration two theta zero to pi by two answer आ गया पाई। बिल्कुल खत्म नहीं हो गया यार क्वेश्चन। इन जनरल कभी भी अगर ये वाला क्वेश्चन दे रखा हो ना यार, ये वाला, तो इसको ऊपर देखो, इसकी एट the end integration पता है क्या बन जाती है मेरी, ये बन जाती है इतनी, जैसे यहाँ ये टू आ गया ना मेरा, तो समझ जाओ यार, मतलब कि ये ऐसी सी इंटीग्रेशन बनती है, around b minus a something बनता है मेरा, कुछ बी माइनस ए और फिर नीचे भी बी माइनस ए रह जाता है मेरा। Okay so thirty fourth question को करते हैं, zero to half one plus x square upon one minus x square. तो चलो यार जो इन्होंने दिया है उसको पुट करते हैं, let x is equal to sine theta कर दिया put, d x cos theta d theta कर दिया पुट। तो अगर एक्स मेरा जीरो है तो थीटा हो जाएगा साइन इनवर्स जीरो यानी जीरो, और एक्स मेरा अगर वन बाई टू है तो sine inverse one by two होता है pi by six. Okay clear होनी चाहिए सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये मैंने लिमिट चेंज कर दी इसकी डायरेक्टली। उसके बाद मैंने क्या किया, डी एक्स को मैं लिख सकता हूँ कॉस थीटा डी थीटा लिख दिया, one plus sine square theta, one minus sine square theta होता है मेरा कॉस स्क्वायर थीटा और उसका अंडर रूट होता है कॉस थीटा, और cos theta cos theta cancel हो गया, तो d theta upon one plus sine square theta बचा सिर्फ। इन केसेज में कभी भी मेरे पास बच हो क्वेश्चन हो d x upon a square cos square x plus b square sine square x, in question में तुम ऊपर नीचे sec square x sec square x से मल्टीप्लाई कर देते हो एंड डिवाइड, तो मैंने कर दिया, नीचे यहाँ इससे मल्टीप्लाई किया तो सेक्स स्क्वायर थीटा आ गया, और sec square theta into sine square theta होता है टैन स्क्वायर थीटा। ये तो बहुत ही बच्चों वाली चीज़ है, है ना। अब मैंने क्या किया, इस सेक्स स्क्वायर थीटा को लिख दिया one plus tan square theta. इसका रीजन है, रीजन क्या है, ये मेरा बन गया two tan square theta plus one. अब मैंने टैन थीटा को टी पुट किया तो ये अपने आप डी टी बन गया, तो देखो ये d t upon one plus two two t square. अब एक बार लिमिट चेंज का भी देखते हैं यार, मैंने टैन थीटा को टी पुट किया, sec square theta d t, ठीक है, बहुत सही। थीटा अगर मेरा zero to pi by six जा रहा है तो टी तो टी है हमारा टैन थीटा, तो टैन जीरो से tan pi by six, zero से वन बाई रूट थ्री, बहुत सही, ये भी वन बाई रूट थ्री, मैंने इसको रूट टू टी का होल स्क्वायर लिख दिया। तो इसकी इंटीग्रेशन क्या आ गई, tan inverse root two t upon root two, ये तो एक बेसिक इंटीग्रेशन का चेन रूल टाइप सा कह सकते हो तुम इसको। तो आंसर आ गया लिमिट डाल के one by root two tan inverse under root two by three plus c. Okay, thirty ninth question की तरफ बढ़ते हैं यार, अपने दे रखा है e raise to power tan inverse x और ये ये सारी चीज़ें दे रखी है। सबसे पहले यार इसको किस फॉर्म में लिखना है यार, ये, ये देख लो, मैंने इसको ऐसे लिखा, इसको कुछ ऐसे करना है कि इमेजिन ऐसे करना है e raise to power tan inverse x, ठीक है, one plus x plus x square, ठीक है, और d x upon one plus x square, ठीक है। टैन इनवर्स एक्स को टी पुट करो, अपने आप ही तुम्हारा d x upon one plus x square d t बन जाएगा, जो मेरे पास गिवन है। तो इनकी जगह मैंने लिख दिया डी टी, इसकी जगह लिख दिया ई टी, क्योंकि टैन इनवर्स एक्स टी है। अब तुम सोचोगे मैंने ये क्या लिख रखा है यार, बहुत ही सिंपल सी बात नहीं है। टैन इनवर्स एक्स अगर टी है मेरा, तो मेरा टैन टी क्या हो जाएगा, एक्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि मैं यहाँ लिख सकता हूँ, ये जो मेरा एक्स आ रहा था बचा हुआ, उसकी जगह मैंने टैन टी लिख दिया यहाँ, और यहाँ भी टैन टी लिख दिया, बहुत सही। अब मैंने one plus tan square t को लिख दिया सेक्स स्क्वायर टी, ये देखो tan t sec square t, f t f dash t, e x integration f x plus f dash x की वैल्यू होती थी d x e x f x, है ना, ई एक्स एफ एक्स होती थी मेरी वैल्यू, तो लिख दी मैंने directly E t tan t, बहुत ही सही यार। तो इसका आंसर आ जाएगा सबसे पहले e raise to power tan inverse x और टैन टी मेरा था एक्स, तो मेरा आंसर आ गया ये, ठीक है, क्योंकि बैक सब्स्टिट्यूशन भी करनी होती है। खुद देखो यार, अगर मुझसे गलती हो सकती है तो तुमसे भी हो सकती है एग्जाम में, ऐसी छोटी छोटी गलतियाँ नहीं करनी, नंबर कट जाएंगे। ओके, आंसर नंबर फोर्टी, फोर्टी क्या था हमारा, ये था sine inverse x upon a plus x का अंडर रूट। हिंट दे रखा है कि एक्स को a tan square theta put कर दो। यार अब तुम बार बार सोचते हो क्या कि यार ये हिंट दे रखा है, अगर एग्जाम में हिंट ना दे रखा हो तो हम क्या सोचते रह जाएंगे। तो गौर से देखो एक चीज़, मैंने क्या किया, अभी के लिए हिंट को भूल गया मैं, जो भी ये चीज़ दे रखी है ना मैंने इसको थीटा एज्यूम कर लिया या टी एज्यूम कर लिया, कुछ भी। तो अगर साइन इनवर्स एनीथिंग अगर थीटा है तो इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू ये है, ठीक है। मैंने क्या किया, दोनों साइड होल स्क्वायर कर दिया तो इसकी वैल्यू साइन स्क्वायर थीटा हो गई, ठीक है। अब मैं ए प्लस एक्स को इस साइड ले गया तो एक्स की वैल्यू आ गई a into sine square theta plus x into sine square theta. गौर से देखना, अब मैं एक्स साइन स्क्वायर थीटा को इधर ले आया तो x one minus sine square theta is equal to a sine square theta. ये one minus sine square theta होता है कॉस स्क्वायर थीटा। इस कॉस स्क्वायर थीटा को मैं नीचे ले गया तो आ गया x equal to a tan square theta. क्या तुम देख सकते हो कुछ कमाल? ये इसलिए हमने ऐसा पुट किया है ताकि चीज़ें सॉल्व हो जाए। तो अब देखो, अगर मैंने इस पूरी चीज़ को थीटा पुट किया है, है ना, तो ये तो थीटा ही है मेरा, तो मेरा इंटीग्रेशन क्या बनी, थीटा इंटू डी एक्स। अब डी एक्स की वैल्यू क्या है ये देखना पड़ेगा हमें ढंग से, ठीक है। डी एक्स कैसे निकालेंगे, मेरा एक्स था ए टैन स्क्वायर थीटा, तो डी एक्स हो गया two a tan theta sec square theta, तो मैंने लिख दिया ये, ठीक है। इस टू ए एक कांस्टेंट है, मैंने इसको बाहर लिया, इधर आ गया मेरा टू ए, ठीक है। अब मैं थीटा को you put कर रहा हूँ और इस पूरी चीज़ को we put कर रहा हूँ और बाय पार्ट लगा दे रहा हूँ, ठीक है। बाय पार्ट हमेशा आईलेट वायलेट नहीं होता यार, वैसे तो इसमें लग रहा है कि ये अलजेब्रिक है और ये पूरा ट्रिग्नोमेट्रिक है, बट ये तीन चीज़ें हैं, तो तुम्हें तीन बार बाय पार्ट नहीं लगाना है या तीन चीज़ों का नहीं करना, तुम्हें बस वी वो फंक्शन लेना होता है जो ईजिली इंटीग्रेबल है या इंटीग्रेट हो गया वो छोटा बन रहा है कुछ, जैसे ये इंटीग्रेट होकर छोटा बन जाएगा। कैसे बनेगा देखो, सबसे पहले एक इसकी इंटीग्रेशन देख लेते हैं सिर्फ इस चीज़ की, क्योंकि ये वी है ना, और v हमेशा हमारा देखो इंटीग्रेट होता है इस फॉर्मूले से, बाय पार्ट के फॉर्मूले से। V की हमें इंटीग्रेशन चाहिए ही चाहिए। इसकी इंटीग्रेशन की अगर tan theta को तुम t put करते हो, sec square theta d theta बन जाता है dt, ठीक है। तो t dt answer आ गया t square by two, tan square by two बहुत ही खत्म, तो इस बहुत ही मतलब मस्त। तो अगर इस फॉर्मूला होता है हमारा बाय पार्ट का integration u v is equal to u integral v minus u dash integral v, यानी कि मैंने क्या किया, टू ए तो बाहर ही है मेरा, ठीक है, इंटीग्रेशन इसको मैंने लिख दिया u integration v minus u dash integration v, ठीक है। तो tan theta sec square theta इसकी इंटीग्रेशन हमने ऑलरेडी निकाल रखी है, यहाँ बस पुट करो, सी नहीं लिखना होता अभी, ठीक है, सी नहीं लिखना होता, वो बाद में लिखना होता है एंड में। इसकी इंटीग्रेशन फिर से यहाँ लिख दी। अब इसकी फिर से इंटीग्रेशन क्या होगी, उससे पहले तुम क्या करो, इस टू और टू को काट दो, तो ए बच गया theta tan square theta minus tan square theta को मैं क्या लिख सकता हूँ, sec square theta minus one, ठीक है। अब ये तुम, तुम ऑलरेडी कर चुके हो, मैं तुम्हें लेक्चर वीडियो में पढ़ा चुका हूँ। सेक्स स्क्वायर थीटा की इंटीग्रेशन होती है टैन थीटा और इसकी होती है एक्स मतलब थीटा माइनस माइनस प्लस, ठीक है, बहुत सही। तो मेरा आंसर आ गया कुछ ऐसा। मैंने फिर से यहाँ मैंने थीटा को कॉमन लिया और tan square theta plus one को लिख दिया सेक्स स्क्वायर थीटा, कर सकता हूँ क्योंकि मैं मेरी मर्जी है।
इसके आगे मैंने सी भी लगा दिया एक। अब बैक सब्सटीट्यूशन भी तो करनी है यार, ये आंसर तुम्हारा फाइनल आंसर थोड़ा है। बैक सब्सटीट्यूशन कैसे करनी है, एक्स मेरा था ए टैन स्क्वायर थीटा, तो मैंने देखो लिख रखा है now x equal to a tan square theta, यहाँ से टैन स्क्वायर थीटा आ गया एक्स बाय ए, तो मेरा टैन थीटा हो गया रूट एक्स बाय ए, है ना क्या। सेक्स स्क्वायर थीटा क्या हो गया मेरा बताओ, one plus tan square theta है, वन प्लस एक्स बाय ए, है ना, यानी कि a plus x by a. Theta मेरा हो गया यहाँ से, यहाँ से थीटा हो गया tan inverse x by a. अब सारी वैल्यूज इसमें पुट कर दो, ए तो ऑलरेडी था। अब मैंने क्या किया, सेक्स स्क्वायर थीटा मेरा था a plus x upon a, तो ए और ए यहाँ का कट गया था मेरा, तो मैंने सिर्फ लिख दिया ए प्लस एक्स, और थीटा की वैल्यू कितनी है मेरी tan inverse x by a, और टैन थीटा मैंने लिखा a minus a tan theta, यानी कि minus a into tan theta की वैल्यू है रूट एक्स बाय ए, तो आ गया रूट ए एक्स, ठीक है। Forty third question is very very important, ये चीज़ शायद ये कॉन्सेप्ट मैं तुम्हें बता भी चुका हूँ। One upon one plus x four कभी भी दे रखा हो तो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, ये भी कुछ वैसा सा ही है। हिंट जो दे रखी है एग्जैक्टली वो फॉलो करो, कई बार एनसीईआरटी अच्छी हिंट्स भी दे देता है। टैन एक्स को टी स्क्वायर पुट करो, टैन एक्स को टी स्क्वायर पुट करो, sec square x d x मेरा बन गया two t d t, sec square x को मैं लिख सकता हूँ one plus tan square x, ये मेरा बन गया टू टी डी टी। इस one plus tan square x को मैं नीचे लेकर जा सकता हूँ, और टैन स्क्वायर एक्स मेरा क्या होगा, अगर टैन एक्स टी स्क्वायर है, देखो अगर मेरा टैन स्क्वायर एक्स होगा t raise to power four definitely, तो वन प्लस टी फोर मैं नीचे ले गया, तो तुम देख सकते हो डी एक्स मेरा पूरा इसके टर्म्स में आ गया। तो डी एक्स की जगह मैंने ये लिख दिया, और ये तो मेरा टी था क्योंकि रूट में है ना ये, ठीक है। तो आंसर आ गया मेरा कुछ ऐसा, मैं टू टी स्क्वायर लिख दिया, टू टी स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ t square plus one plus t square minus one, क्योंकि वन और वन तो कट ही रहा है। अब मैंने इन दोनों को सेपरेट आउट कर दिया, ये मेरी फर्स्ट इंटीग्रेशन है, समझ लो ये मेरा I one है और ये मेरा आई टू है, और इन दोनों को मैं अब अलग अलग सॉल्व करते जाऊंगा, ठीक है, ध्यान से देखना। यहाँ भी टी स्क्वायर कॉमन लिया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, यहाँ भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में टी स्क्वायर कॉमन लिया, इसको कैंसिल कर दिया, ऊपर मैंने कुछ ऐसे लिख दिया। मैंने क्या किया, जब मेरे न्यूमरेटर में one plus one by t square होता है तो समझ जाओ नीचे मैं माइनस प्लस करूंगा, इसका रीज़न मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। और जब मेरा one minus one by t square होता है तो मैं करूँगा प्लस माइनस करूँगा, ठीक है। बस मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, देखो ये हट चुका है ऑलरेडी, यहाँ मैंने एक प्लस टू माइनस टू कर दिया। अब मुझे ये बताओ, ये है t square plus one by t square minus two, इसको मैं लिख सकता हूँ t minus one by t का होल स्क्वायर, डेफिनेटली लिख सकता हूँ। और इस चीज़ को मैं लिख सकता हूँ t plus one by t का होल स्क्वायर, डेफिनेटली। मैंने ये लिखा इसलिए क्योंकि यहाँ मैंने माइनस प्लस इसलिए किया है, अगर मैं t minus one by t को अब you put कर देता हूँ या टी कुछ और पुट कर देता हूँ तो इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, differentiation sorry, one plus one by t square हो जाएगा ना, d t is equal to d u, ताकि ये चीज़ मेरी एलिमिनेट हो जाए। देखो अब मैंने इसको ये पुट किया, ये डी टी मेरा बन गया डी यू, ये मेरा यू था तो ऊपर की चीज़ तो डी यू बन गई, ये चीज़ u square plus two, two को मैंने लिख दिया रूट टू का होल स्क्वायर। सिमिलरली इधर we put किया मैंने t plus one by t को, तो one minus one by two square d d t हो गया हमारा डी वी के बराबर, तो ये हो गया मेरा डी वी, नीचे v square minus two, all right. इसकी इंटीग्रेशन डायरेक्ट होती है one by root two tan inverse u by root two, इसकी इंटीग्रेशन डायरेक्ट होती है one upon two a log x minus a upon x plus a, x की जगह वी है तो वी लिख दिया मैंने। बाद में बैक सब्सटीट्यूशन भी हमें करनी है। बैक सब्सटीट्यूशन कैसे करनी है कि मेरा जो यू था, यू था t plus one, t minus one by t और ये t plus one by t, मेरे टी की वैल्यू थी रूट टेन एक्स और टी स्क्वायर था टेन स्क्वायर एक्स। देखो टी था हमारा, टी स्क्वायर था टेन एक्स, तो जहाँ भी मेरा ये टी स्क्वायर है ना, इसकी जगह मैं लिख दूंगा टेन एक्स, तो मेरा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, चलिए लिखते हैं यार उसको भी, अपना फाइनल आंसर लिखना क्योंकि अच्छी बात है। One upon root two tan inverse T हमारा था टेन एक्स, तो tan x minus one upon root two tan x, directly लिख दिया मैंने इसको, ठीक है, plus one upon two root two log, bore हो रहे हो तो स्किप कर सकते हो तुम, ठीक है, यहाँ आ जाएगा टेन एक्स प्लस वन, ठीक है, minus root two tan x, directly लिख दिया मैंने, और यहाँ टेन एक्स, राइटिंग थोड़ी अच्छी नहीं है तो बेयर कर लो मेरे साथ, plus root two tan x. Okay, so forty seventh question की तरफ बढ़ते हैं यार अपने। माइनस ए टू ए, यानी कि minus pi by four to four log sine x plus cos x, मैंने इसको मान लिया आई, इसको लिख दिया वन। मैंने फिर से आई किया, यहाँ मैंने प्रॉपर्टी लगाई है zero to a f x d x, या मैंने एक्चुअली ये वाली प्रॉपर्टी लगाई है a to b f x d x, ठीक है, इसकी वैल्यू होती है a to b f of a minus x, a plus b minus x d x. तो यहाँ क्योंकि पाई बाय फोर और पाई बाय फोर इन दोनों को ऐड करोगे तो बस एक्स की जगह मैंने माइनस एक्स को डाल दिया है, देखो कोई प्रॉब्लम तो है नहीं इसमें। अब कॉस माइनस एक्स तो कॉस एक्स होता है, साइन माइनस होता है माइनस साइन एक्स, इसको मैंने टी पुट कर दिया, इसकी वैल्यू भी मेरी आई है। मैंने इन दोनों को ऐड कर दिया, adding one and two, we get two I is equal to log cos minus a, देखो लॉग मेरा क्या है, log cos x plus sine x plus log cos x minus sine x, log a plus log b is equal to log a b, और इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन होगी a plus b a minus b a square minus b square, cos square minus sine square का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है कॉस टू थीटा। अब मैंने क्या किया, क्लियरली मैं देख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ two I is equal to two times zero to this, ये क्या था minus a to a f x d x, और मेरा कॉस ये चीज़ जो फंक्शन है ना मेरा, ये मेरा इवन फंक्शन है, ये जो भी है ये मेरा है इवन फंक्शन, ठीक है। तो इसके बाद मैंने क्या किया, अब इस चीज़ में इसको टू को ऐसा करते हो तुम काट भी सकते हो पहले, पर मर्जी है मैं ऐसे ही रख रहा हूँ, कोई नीड नहीं है उसकी। देखो इवन फंक्शन साइड में सब कुछ लिखा है, zero to a f x d x is equal to zero to a f of a minus x d x, ये देखो तो मैंने क्या लिखा है cos two pi by four minus x, तो ये आ गया टू पाई बाय फोर यानी pi by two minus two x यानी कि साइन टू एक्स, ठीक है। अब क्या करो, टू एक्स को टी पुट करो, सिर्फ प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी लग रही है, ज़्यादा इसमें इंटीग्रेशन नहीं हो रही है। टू एक्स को टी पुट किया तो ये बन गया log sine t, d x मेरा बन गया हाफ डी टी क्योंकि एक्स हो गया टी बाई टू, एक्स अगर मेरा zero to pi by four जा रहा है तो टी है जो टू एक्स है वो जाएगा zero to pi by two, तो लिख दिया zero to pi by two log sine t d t, zero to pi by two log sine x d x कितना होता है मेरा minus pi by two log two, तो minus pi by two log two आ गया इधर, और एक हाफ ऑलरेडी आ गया था। हाफ यार कैसे आया यार मेरा, क्योंकि यार इसको टू और इस टू को अगर तुम काट देते हो तो एक हाफ यहाँ से भी आया ना मेरा, तो ये हाफ लिखा है मैंने, तो ओवरऑल मेरा आंसर आ गया पाई बाय फोर, और मैं माइनस को इधर ले गया two raise to power minus one बना दिया, यानी कि कितना आ गया मेरा लॉग वन बाय फोर, और ये मेरा लॉग वन बाय फोर बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि मेरी <laughs> बहुत ही सिली मिस्टेक हो गई थी, ये है वन बाय टू। ओके, अब आते हैं अपने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पे यार। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में क्या दे रखा है, पहला क्वेश्चन है e raise to power x one minus x one plus x square इसका होल स्क्वायर। और यार याद रखना यार, बार बार ना रिवाइज करना अच्छी बात होती है। यार ये देखो, मैं इस चीज़ को वीडियो में काट भी सकता था जो ये था, और तुम्हें बिल्कुल सही आंसर दे सकता था, बट गलतियाँ अगर मेरी हो रही है तो तुम्हारी भी हो सकती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, एक गलतियाँ नहीं करनी बोर्ड के एग्जाम में, एक एक नंबर मायने रखता है। E x one minus x का whole square upon one plus x square का होल स्क्वायर। मैंने इसको क्या कैसे लिखा है एक बार ढंग से देखो, ऊपर वाले का स्क्वायर कर दिया और नीचे वाले का स्क्वायर में बस स्क्वायर लिखा अभी मैंने, ठीक है। अब मैंने सेपरेट आउट कर दिया, ये देखो इसको इसके साथ और इसको इसके साथ, ठीक है। अब इसमें एक वन प्लस एक्स स्क्वायर कट गया मेरा, तो ये बन गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर इसको तुम एफ ऑफ एक्स मानते हो, इसकी डिफरेंशिएशन मेरी यही आती है एफ डैश एक्स, तो e x f x plus f dash x e x f x, ठीक है। तो ए ऑप्शन I guess हमारा यही है, A is the correct answer, ठीक है। Fifty second question is a decent question, star हल्का सा स्टार लगा सकते हैं, ठीक ठीक क्वेश्चन है। इसमें करना क्या है यार, तुम्हें कॉमन लेनी आनी चाहिए चीज़ें। जब भी तुम्हें बेहुदा इंटीग्रल दिख जाए जिसमें कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं चलने वाली, कुछ नहीं चलने वाला, तो तुम नी और बड़ी बड़ी पावर दे रखी है यहाँ से, तो हमेशा जो भी एक्स स्क्वायर है ना उसको बाहर निकालो। मैंने एक्स स्क्वायर को कॉमन लिया तो आ गया four plus one by x square, इसका अभी भी होल का हमारा सिक्स है। अब मैंने यहाँ सिक्स लेकर गया, मतलब यहाँ सिक्स और यहाँ भी सिक्स, तो ये x raise to power twelve आ गया। I don't think इसमें कोई डाउट होना चाहिए। और ये x raise to power six. अब ये देखो कमाल क्या होगा, ये सिर्फ एक्स क्यूब बचा और क्वेश्चन हमारा समाप्त हो गया। क्यों? इसको टी पुट करो, इसको टी पुट करो, अपने आप ये डी टी बन जाएगा। देखो d x by x cube मेरा अपने आप ही यहाँ बन गया one by two d t minus one by two d t, और ये बन गया t raise to power six. तो आंसर आ गया ten t raise to power five. ये तो बहुत सिंपल इंटीग्रेशन है इसकी। टी की जगह वापस से मैंने ये डाल दिया और ऊपर माइनस फाइव लिखा है, तो D is the correct answer. तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं यार। फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन है x plus sine x upon one plus cos x. यार इसमें ना थोड़ी सी बच्चों को कन्फ्यूजन हो सकती है। अगर मुझे दे रखा होता one plus cos x upon x plus sine x d x, तो ये तो बिल्कुल ही फट्टू क्वेश्चन है। इसको टी पुट करो, ये डी टी बन गया, आंसर आ गया log x plus sine x. जो बच्चे गलती करेंगे इस पर टिक मार देंगे, सीधा नंबर कट जाएगा। इसमें ये बेवकूफ़ बनाने के लिए दे रखा है, इसकी कोई ऐसे इंटीग्रेशन हो नहीं सकती है सब्स्टिट्यूशन से डायरेक्टली। तो इसको पहले करना है हमें सेपरेट आउट, पहले ये प्लस इसकी इंटीग्रेशन। तो इसको मैंने देखो दो इंटीग्रेशन में लिख दिया। इसकी इंटीग्रेशन आसान है बहुत, कैसे, वन प्लस कॉस एक्स को टी पुट करो, minus sine x d x d t बन गया, यानी कि साइन एक्स डी एक्स बन गया माइनस डी टी, देखो minus d t by t, तो इसका आंसर तो सीधा आ गया हमारा लॉग टी, ठीक है। यहाँ सॉरी इधर आ गया था, देखो इसकी इंटीग्रेशन इधर लॉग टी, तो टी की जगह वापस से मैंने लिख दिया log one plus cos x. Main चीज़ ये है, मैंने वन प्लस कॉस एक्स को लिख सकता हूँ one plus cos two into x by two, one plus cos two theta होता है हमारा टू कॉस स्क्वायर थीटा, है ना। तो टू कॉस स्क्वायर थीटा अगर मेरा नीचे है तो ऊपर जाके सेक्स स्क्वायर थीटा बन जाएगा, और टू भी हाफ मैंने बाहर निकाल दिया, ठीक है। तो x into sec square x by two half, इसको मैंने लिया यू, इसको मैंने लिया वी, और यहाँ से आ रहा है माइनस लॉग टी, ठीक है। तो यू Integral v minus u dash integral v. एक हाफ पहले से था, हाफ मैं बाहर सबके साथ रख रहा हूँ, ठीक है, बाहर तुम ऐसे कॉमन में भी ले सकते हो, पर मैं सबके साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मेरा क्या बन गया, इसकी इंटीग्रेशन होती है two tan x by two. Two क्यों होती है, देखो इसकी इंटीग्रेशन होती है टैन एक्स बाई टू और चेन रूल से divided by one upon one by two, तो ऊपर जाके टू बन गया और टू और टू मेरा कट गया यहाँ से, तो आ गया x tan x by two, ठीक है। अब इसकी इंटीग्रेशन, इसकी इंटीग्रेशन की इंटीग्रेशन, क्योंकि you dash one था, तो ये हो गया मेरा tan x by two, two tan x by two, तो अगेन टू और टू काट दिया मैंने। इसकी फिर से इंटीग्रेशन होती है लॉग सेक एक्स, और क्योंकि एक टू भी मल्टीप्लाई होगा जाएगा चेन रूल से, ठीक है। यहाँ मेरा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन प्लस कॉस एक्स को मैं फिर से लिख सकता हूँ two cos square x by two, तो इसको अलग अलग करके देखो मैंने ऐसे लिख दिया। अब लॉग ए इंटू बी होता है log a plus log b, और लॉग कॉस स्क्वायर को मैं टू को मैंने बाहर जंप करके ले आया मैं, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, ये और ये कट जाएगा आपस में, ऐसा क्यों? Log cos x by two को मैं लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ one upon sec x by two, यानी कि सेक एक्स बाई टू की power sec x by two raise to power minus one, और माइनस को बाहर लेकर के प्लस कर सकता हूँ, देखो प्लस कर दिया, ताकि मेरा ये और ये कट जाए। तुम सोचो कि भाई लॉग टू कहाँ चला गया मेरा, गायब हो गया। हाँ भाई गायब हो गया, it is a constant, मैंने लॉग टू और सी को मिला के सी वन लिख दिया क्योंकि ये कॉन्स्टेंट है। अब ये और ये तो कैंसिल आउट हो गया, बचा मेरा सिर्फ x tan x by two, और ऑप्शन हमें I guess दे रखा है ये रहा डी, तो D is the correct answer. तो ठीक है यार, इंटीग्रल्स की Exemplar सॉल्यूशंस में इतना ही था, Exemplar, ठीक है। बाकी आगे Exemplar में मिलते हैं, और बाकी सारी लेक्चर वीडियोस यार तुम्हें मिल ही रही होगी। कंप्लीट एन सी ई आर टी की एक्सरसाइजेस के सारे क्वेश्चंस के आंसर किए हमने, ईजी से डिफिकल्ट सारे। इसमें हमने थोड़ा सा वो खाया है कि इसमें सिर्फ वो क्वेश्चन लिए जो एन सी ई आर टी में गिवन ही नहीं है, अलग-अलग टाइप के हैं थोड़े से, ठीक है। तो बाय बाय।